आप में से कुछ स्टूडेंट्स का सवाल ये था कि सर हमने ट्वेल्थ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स यानी पी सी एम से किया है, तो क्या हम ias यानी कि इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में जा सकते हैं, ias ऑफिसर बन सकते हैं या फिर नहीं? तो साथियों इसका जवाब है हाँ। अगर आपने ट्वेल्थ मैथमेटिक्स से किया है या फिर आपने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से किया या फिर आपने ट्वेल्थ आर्ट्स से या फिर कॉमर्स से या फिर एग्रीकल्चर से, किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपने टेन प्लस टू किया है then आप अप्लाई कर सकते हैं इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए। क्या करना होगा, ट्वेल्थ के बाद आपको ग्रेजुएशन की डिग्री लेनी होगी, क्योंकि U P S C civil services examination देने के लिए ज़रूरी है कि आपने किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से या फिर कॉलेज से ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त हो। कम से कम तीन साल की अगर आपने ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त की है then आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ट्वेल्थ अगर आपने मैथमेटिक्स से किया है कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। ट्वेल्थ मैथमेटिक्स के बाद आप बी एस सी कर सकते हैं या फिर आप बी टेक कर सकते हैं या फिर आप बी ए कर सकते हैं, बी कॉम कर सकते हैं, कोई अदर बैचलर डिग्री आप कर सकते हैं। और ग्रेजुएशन की डिग्री में कम से कम आपके पासिंग मार्क्स होने ज़रूरी है, मतलब कि अगर आप एटलीस्ट ग्रेजुएशन में पास हो गए हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, और आपके ज़्यादा नंबर हैं तो और भी अच्छी बात है। ठीक है, तो अप्लाई कर सकते हैं U P S C civil services examination के लिए। एग्जामिनेशन को क्लियर करने के बाद इसमें तीन स्टेज होती हैं, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू। तीनों को क्लियर करेंगे अगर आप अच्छे तरीके से, then आप फाइनली सेलेक्ट हो सकते हैं। तो सेलेक्ट होने के बाद आपकी ट्रेनिंग होती है, then आपकी पोस्टिंग होती है। तो पहली पोस्टिंग जो होती है वो होती है एस डी एम पद पर। एस डी एम बन जाते हैं आप, प्रमोशन से आप ए डी एम, डी एम और भी कई सारे जो पोस्ट होते हैं वो आपको मिलते हैं ias यानी कि इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में आने के बाद। तो ये वीडियो जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगर आप upsc के बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं then आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वो वीडियो देख लीजिए, या फिर इस वीडियो के एंड स्क्रीन पर आपको वीडियो मिल जाएगा upsc क्या है इसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। इसके अलावा कोई भी अदर कोई क्वेश्चन हो तो आप यूट्यूब पर या फिर गूगल पर सर्च कर सकते हैं उस क्वेश्चन को, साथ में आप राइट इन्फो क्लब लिख देंगे, वेबसाइट आ जाएगी, वहाँ पर आपको एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी उसके रिगार्डिंग। तो इस वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में। कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।